कि बिसमिल्लाइब रहीम इया का नाबुदूबा इया का नस्ताइंग असलाम लेकुम फ्रेंड्स कैसे हैं मैं हूँ असीम एंड वेलकम बैक तो मैं आप लोग साथ कोई इस लोकेशन में इस लाइटिंग में विडियो लेके तो फाइलली आज की वीडियो में आप लोग करने जा रहा हुँ हो है बैला की वांडे कॉलेक्शन में से ओशन ब्लू तो यह ओशन ब्लू यह लेंज इस मिलेंगे क्या इसकी क्वालिटी आपको में किस कदर स्कून देते यही सारा कुछ आज की इस इंट्रस्टिंग वीडियो में आप लोगों को देखने को मिलेगा तो हम ज्यादा बातें नहीं करते हम स्टार्ट कर लेते अपनी वीडियो वीडियो में आपने उससे छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा मेरे चैनल पर आने वाले जो ने वियो और जैम पहले वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल के आइकोन को दबाए ताके मैं अलो से शेड है ठीक है यह आप देख सकते हो पीछे से भी आप देख सकते हो ओशन ब्लू सोरी यह इसकी सीदी साइड है यह इसके उपर मेंशन है ओशन ब्लू और यहां से आप देख सकते हो यह इस तरह के लगते है ठीक है तो इसको ओपन कर लेते हैं मैं यहां पर होता है यह अगलत बतार हूं किलेक्शन जो होती है उसको सिर्फ एक दफ़ा लगाकर कर तटे हैं लेकिन मैं आपको बता दू है तो आपके अंखो कुछ नहीं की जैसे को में आप लोगों को बता हो क्या हो दुखो लगाने से पहले हमेशा आपके हाथ अच्छे से दोया होगा दैन्स को पकरना है मतलब इस तरह से नाहून अगर आपके है तो आप ने मिक्शोर करना है कि लान्ध से बैंक बले सकते हो और लेसे यह लगाने का तरीका है कि आखो को उठाके सामने की तरफ देखके जो वाइट बॉल इसके ऊपर रखके यह सामने दिखोगे तो आपका लेंग आपकी आखे आखे तिक आप देख सकते हो यह ब्लू सी शेर आखेंगे डिफरेंस बेट्विन मैं आईज है यह अपनी आख है और यह लेन्जिस के साथ है मिरे आख और आप देख सकते हुए मैं काफी ज़्यादा खुली खुली और यह यूच्ट्य से दिखो गए और इस साइट से देखोगे तो में आखा अप जदा अच्ड़ आ रही है लेंज को एक स्पेसिफिक टाइम होते हैं उसी टाइम में इप्लाइ करना होते हैं इस जाद अप्लाइए नहीं करना होता है तो मैं बेला की और भी जो क्लेक्शन है आप लोग सार व्यू शेर कर दूंगा लेकिन आज की वीडियो में सरफ यह रिव्यू शेर कर रहा हूं मैं आप लोगों के साथ चीक है यह आगे एंड यू गाइज और रहा है और में आखे काफी जादा बड़ी बड़ी और खुली लग रही है आप लोगों के सामने के लिए एक सेकेंड है है यू गाइज गाइज सी दर डिफ्रेंस डिफ्रेंस आप लोग देख सकते हो आप लोगों के सामने है ठाव ठीक है तो काफी ज्यादा सोफ्ट काफी ज्यादा आप लोगों के सामने है तो आपको आपको यह आच पी रिपसांदा ही होगी अच्छी लगी होगी अच्छी लगी होगी अच्छी लगीओ मेक शूर आपने मेरे शेयनल को सब्सक्राइब करना है वीडियो को लाइक हो शेयर जरूर करने मिलता हूं मैं आपसे नेक्स वीडियो में आप अपना बहुत सारे क्या रखेंगा तिल दा टेक केर अला हाफिस